व्रइसिपी गुर्मानी बादाम पूदिने की कचारी जो की हिमाश्चल की बहुत ही फेमिस रेसिपी है यह एक मेर्ट की मोम ने मुझे यह रेसिपी बताई थी और मैंने वहाँ पीस्ट कीती मुझे बहुत ही टेस्टी लगी तो मुझे लगा यह मैं आपके साथ जरूर शे बनाना बहुत जादा मुश्किल नहीं है घार में ही सारे इंग्रीडियंट्स अविलेबल होते हैं तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं तो देखिए हम यहां पर यह दो कप आल पपस फ्लाड ले रहे हैं मैदा इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक वन फूर्थ या हाफ स्पून अब हम इसमें डालेंगे चार टी स्पून ओईल जो कि हम मौईन के लिए डाल रहे हैं अब हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं हम इसमें थोड़ा सा मोईन ओ डालेंगे हमें तेल कम लग रहा है करीब आथ 5 तीजपून क्यूंकि जब हम इसको ऐसे ब्सक्राइब करेंगे तो इस तरी की से बाइंड होना चाहिए तो देखिए अब येजी लिवाइन हो रहा है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पाने डालके इसको हम नीड करेंगे कि हमें दज़़ को ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं नीट करना है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं नॉर्मल तरीक़ेसे ही हमें इसी नीट करना है आप थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसमें इसको धनकी हातों से नीट कीजिए इसे अच्छी तरीके से घूत लीजिए बहुत ज्यादा टाइप ना हो बहुत ज्यादा सॉफ्ट ना हो मैं देखो हमें थोड़ा सा इस तरीके से इस डो को अच्छा बनाने के लिए हमें थोड़ा इसमें ताहिम लगता है तो देखी हमने इसे नेट कर लिया है अब हमें इस पर थोड़ा सा ओल लगा देंगे और हम इसे कम से कम 10 से 15 मिन के लिए धक्के रख देंगे अब हमने ली है यहाँ पर बदाम अब चाहे तो कोई भी बदाम ले सकते हैं अगर आपके पास इस खुमानी बदाम है तो वह बैस रहेगी और यहाँ पर हमने लिये हैं पुदीने के पते जिसे मैं अच्छी तरह से दोके इसे सुखा लिया है अब हम इसे बिल्कुल बहुत बारिक चॉप कर लेंगे और इसे हम दरदरा कूट लेंगे आप चाहे तो मिक्सी में भी कर सक इसे हम चॉप कर लेते हैं तो इसे हम चॉप कर लिया है इसे बाउल में डाल देते हैं तो देखे हमें बादाम को भी दरदरा कूट लिया है यह भी हम इसे मिक्स कर देते हैं अब हम इसे में डालेंगे मसाले यहां पर मैं डाल जी हूँ 1 टी स्पून गरम मसाला 3-4 टी स्पून जीरा पाउडर 1 टी स्पून रेड चिली पाउडर 1-4 टी स्पून हल्दी पाउडर 1 टी स्पून चैट मसाला और नमक स्वाद अनुसाला क्योंकि हमने अल्रेड़ी जो हमने फ्लोर नीड किया था उसमें भी हमने नमक दाला था तो आप नमक थोड़ा ध्यान से डालें अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं यह हमारा मसाला है जो हम इस फ्लोर में स्टफ करना है तो हम बनाएंगे सुखी कचोरिया पूदने और बदाम की यूपी बहुत ही टेस्टी बनेगी मसाले इसमें आप अच्छे डालेंगे तो खाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा तो हमारा स्टफिंग तयार है अब हम आटे को निकाल ल इसका फ्लेवर और टेस्टी बना देगा तो हम एक बार इसे फिर से थोड़ा सा गूत लेते हैं तो अब हम इसके चोटी-चोटी पेड़े बना लेंगे बहुत ज्यादा बड़ी कचोरी नहीं बनाएंगे हम उखाने में इजी नहीं होती है हम अच्छे-च्छे सुन्दर स तो हम इस तरीके से गोल करके इस तरीके से हम इसे कटोरी टाइप बनाएंगे ताकि हम इसमें स्टाफिंग फिल कर सके अब हम यह स्टाफिंग इसमें डाल देते हैं यह बहुत ही टेस्टी रशिपी बनेगी आप इसे जरूर ठ्राइक हिजएगा यह हमाचल में बहुत ही ते मेरी एक फ्रेंड की मॉम ने जो हम चोटे हैं उत्ते हमारे जो फ्रेंड्स होते हैं उनकी माउम से हमें अरलग अलग जगे के बारे में बहुत अच्छे नॉलिज मिलती है तो ये मेरी फ्रेंड की मॉम की रेसिपी है जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूं तो देखिये मैंने इसे ये फिल कर दिया है वसी तरीके से हम बाढ़ी बहुत कर लेते हैं तो देखिये हमने कचोरिया रेडी कर ली है अब पि만पया हम एने तेल में डी-फ्राइ करेंगे हम आप मिने ग्यास पे पिल चड़ा दिया है तब हम इसमें ये कचोरी डालेंगे हम दो दो करके इसको रेडी करेंगे हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तब इसे हमें फ्राइख करना है देखिए हमें इसे दोनों तरव से डीप प्राइख कर लिया है हम इसे निकाल लेते हैं इसी तरीके से हम बाकी कचोर्या को भी रेडी कर लेंगे तो देखिए हमारी बाकी के कचोर्या भी रेडी है हम इने भी बहार निकाल लेते हैं तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं और इसके उपर हम रखेंगे एक तुदीनी का पत्ता हम सर्व करेंगे इसको आफ आप चाहें तो इसे सौस के साथ भी खा सकते हैं और आप इसे कट करके इसको आप दही में गरीन चाटनी और इनले की लगती है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने फ्रेंट्स और सामली के साथ जरूर शेर करें और मेरे चैनल को अभी तक अब गर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें थैंक्स और वाचिंग नाव विल मेट इन नेक्स वीडियो जल्दन बाई